तो यार जो जो बच्चे हैं ना, जो SSC की तैयारी कर रहे हैं, बैंक की तैयारी कर रहे हैं, या फिर किसी भी ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहाँ पे इंग्लिश कहीं ना कहीं आ रही है, तो उन्होंने इस बुक के बारे में ज़रूर सुना होगा, ठीक है। मतलब मोस्टली चांसेस है कि तुम्हारे पास ये बुक होगी अवेलेबल, तुमने किसी ना किसी की सुन के, अपने दोस्त के, अपने टीचर्स की सुन के वाली बुक खरीदी होगी। अगर नहीं खरीदी होगी तो सुनना जरूर होगा इस बुक के बारे में कि यार जो भी तैयारी कर रहा है इसी बुक के बारे में बात कर रहा है कि इंग्लिश के लिए बुक बेस्ट है। और मैं खुद रिकमेंड करता हूँ, मैंने भी यही किताब पढ़ी थी इंग्लिश के लिए, और मेरे ना यार 50 आउट ऑफ 50 मार्क्स भी आए हैं सिर्फ इसी बुक को पढ़ के, और 193 भी आए हैं एक बार सीजीएल मेंस में, जब 200 नंबर का पेपर होता था। अब तो खैर चेंज हो गई चीज़ें, और अभी सीजीएल 21 में 185 भी आए थे। तो सिर्फ इसी बुक को श्रेय है, मतलब कंप्लीटली श्रेय देता हूँ मैं तो इस बुक को कि यार जितने मार्क्स आए हैं और इसी क्या है, इसी बुक के कारण आए हैं। और कोई बड़ी बात नहीं है कि तुम्हारे मार्क्स इतने आ सकते हैं या नहीं आ सकते हैं, ठीक है। इस बुक को तुम अगर प्रॉपर वे में पढ़ लो जैसा मैं बता रहा हूँ, ठीक है, तो ईजिली तुम्हारे मार्क्स आ सकते हैं। और बहुत मतलब कम टाइम तुम, तुम्हारा टाइम बहुत बचेगा इंग्लिश की प्रिपरेशन में, तुम बहुत जगह भटकोगे नहीं अगर इस बुक को अच्छे से कर लो तो, ठीक है। बुक है plint to paramount और Neetu mam ने लिखी है बुक, और मतलब मैं तो कहूँगा कि इंग्लिश के लिए तो बाइबल है भाई साहब, ये जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बेस्ट किताब है। और सबसे पहले तुम देख लो इसमें ये कंटेंट है इसका, ठीक है। मेरे पास कोई लेटेस्ट एडिशन तो है नहीं, मेरे पास पुराना वाला ही इसका एडिशन है। और इसमें इस वाले एडिशन में 24 के चैप्टर हैं, जिसमें से 15 जो चैप्टर है ना तुम्हारे लिए वो ग्रामर है, और लास्ट के जो चैप्टर है 16 से लेके 24 वो वोकेबलरी है। और ये वॉल्यूम 1 है, इसका वॉल्यूम 2 भी आता है, लेकिन वॉल्यूम 1 मेरे हिसाब से SSC के लिए इनफ है, वॉल्यूम 2 इतना इंपॉर्टेंट नहीं है इसका, ठीक है। और कुछ बच्चे पूछते हैं कि यार इस बुक को इसी वे में पढ़ाया जाए इसमें लिखी गई है, या फिर जैसे नॉर्मल टीचर पढ़ाते हैं कि पहले नाउन पढ़ाएंगे फिर भाई वो प्रोनाउन पढ़ाएंगे उसके बाद वर्ब आएंगे, कैसे पढ़ाएं। तो मैं तो यही रिकमेंड करता हूँ कि जिस वे में इस बुक को लिखा है ना उन्होंने बहुत सोच समझ के लिखा है, तो इसी वे में पढ़ो आपकी। पहले वर्ब इसमें दे रखा है तो पहले वर्ब पढ़नी है, टेंस दे रखा है तो उसके बाद टेंस पढ़ना है, उसके बाद पैसिव और नरेशन है, तो सेम सेम वे में आपको ये किताब पढ़नी है, ठीक है। <clears throat> और अपन शुरू करते हैं पहले चैप्टर से कि मान लो कि यार आप आज ये किताब खरीद के लाए हैं, मेरा इस बुक के लिए पहला दिन है और अपन पहला चैप्टर खोल रहे हैं वर्ब, ठीक है। एक बात का ध्यान रखना है कि तुमको ये बुक मिनिमम 3 बार पढ़नी ही पढ़नी है, उसके बाद जितनी बार तुम रिवाइज करो वो अच्छी बात है, लेकिन 3 बार तुमको पढ़ना ही पढ़ना है। और तुम पहली बार जब पढ़ोगे ना तब तुमको बहुत थोरो नहीं पढ़ना है और ना एक दिन में 2 चैप्टर पढ़ने हैं, तुम एक दिन में एक चैप्टर पढ़ो आराम से, ठीक है, जिससे कि तुमको थोड़ी अंडरस्टैंडिंग बने, तुमको समझ में आए कि मुझे क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। मतलब बहुत जल्दबाजी मत करो यार, इंग्लिश को मतलब तुम खाने की तरह सोचो, बहुत ज़्यादा खा लोगे एक ही दिन में तो पचेगा नहीं, कुछ नुकसान होगा तुमको, बहुत कम खाओगे तो भी नुकसान है। तो उतना ही करो जितना तुम एक दिन में सेटल कर पाओ, एक चैप्टर इसका इनफ है, ठीक है। अब सबसे पहले कैसे पढ़ना है कि तुमको ये खोलनी है, वर्ब खोलनी है। सबसे पहले वर्ब खुलेगा। अब वर्ब में इसमें बहुत बेसिक बता रखा है, मतलब इनट्रांजिटिव ट्रांजिटिव वो तो गया ही नहीं है, नॉर्मल सा दिखा रखा है कि हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब, ठीक है, वहाँ पे गया है। उसके उन्होंने एग्जाम्पल दे दिए हैं, जैसे कि सेंटेंस लिख दिया है she can run fast, इसमें बता दिया कि भाई ये वर्ब है, ये मेन वर्ब है, और ये जो एक्स्ट्रा है वो है सब्जेक्ट प्रेडिकेट जो भी होता है वो है। और ये अपना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अपना है कि ये तुमने बेसिक पढ़ लिया और उसके बाद रूल, सीधा रूल पे आ जाना अपने को। अब तुमको कैन कुड है, माइट मस्ट माइट ये है मे है, ये रूल तुमको पढ़ना है कि यार इसमें क्या क्या रूल दे रखा है, कहाँ पर सुपरफ्लुअस बता रखा है कि मतलब कहाँ ज़रूरत है कहाँ ज़रूरत नहीं है। और जब तुम उसको रीड कर रहे होगे ना वन टाइम, मतलब नॉर्मल अपन अखबार पढ़ते हैं ना, नॉर्मल की अपने को मतलब कुछ ज्ञान नहीं लेना, सिर्फ रीडिंग करनी है, वैसे तुमको पढ़ना है। और वैसे तुम उसको पढ़ोगे ना, तुमको लगेगा कि यार मतलब इसको एग्जाम में कैसे यूज़ करूँगा मैं, तो वो तुमको पहली बार में समझ नहीं आएगा, ठीक है। अब जैसे कि ये इसमें नॉर्मल तुमने पढ़ लिया, अब ये वर्ब की फॉर्म है, ये भी तुम पढ़ोगे इससे तुम्हारी वोकेबलरी भी टाइट होगी, तुमको वहाँ भी हेल्प मिलेगी। अब तुम रीड करते गए करते गए और तुम यहाँ पे आ गए इसके लास्ट में, है ना। यहाँ पे इसमें क्वेश्चन आ जाएंगे एरर के, प्री प्रीवियस सवाल है सारे, ठीक है। और पहले चैप्टर में सैंतालीस क्वेश्चन है। अब होगा क्या, जब तुम सवालों को करोगे ना तो, तो कुछ सवाल तुमसे हो जाएंगे, क्योंकि कुछ चीज़ें तुमने पढ़ी है बुक में, तुमको कुछ तो याद है, ठीक है। कुछ सवाल तुमको नहीं होंगे कि यार ये तो मेरे को समझ में नहीं आया कि भाई इसमें कौन सा वाला रूल यूज़ हुआ है और मैं समझ नहीं पाया, मतलब अपना दिमाग क्लियर नहीं कर पाया कि यार इसको कैसे टैकल करें इस सवाल को। तो तुमको अब क्या करना है कि तुम्हारी वन रीडिंग हो गई, अब तुम इस बुक को मान लो ऐसे ऐसे करके एक एक चैप्टर करके तुमने पूरा पढ़ लिया, तुमने उन जो जो सवाल तुमसे नहीं हुए ना उन पर तुमने राउंड लगा लिया कि यार ये सवाल मेरे को समझ में नहीं आए थे, और अभी तुमने कुछ छेड़ा नहीं बुक में, कोई पेंसिल से कुछ मार्किंग नहीं करी, कुछ नहीं करा है। अब तुम दूसरी बार स्टार्ट करोगे ना, तब तुम्हें पता है कि यार उस समय मेरे से ये वाले सवाल नहीं हुए थे। दूसरी बार स्टार्ट करने से पहले पहले क्वेश्चन पढ़ना उसके, है ना, क्वेश्चन पढ़ना, तब देखना कि यार मेरे से ये वाले सवाल नहीं हुए थे उस टाइम पे, और अब तुम्हें पता पड़ेगा कि कौन सा वाला रूल इंपॉर्टेंट है जो मुझे एक बारी में याद नहीं हो रहा है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये तुम्हें समझ में आ गई ना कि कहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं, किस रूल से सवाल बन रहे हैं, तब तुम्हें चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। और अभी तुमने बुक एक ही बार खत्म करी है तो प्रीवियस सवालों की तरफ मत जाना, अभी मत जाओ, अभी रुक जाओ थोड़ी देर, ठीक है, क्योंकि तुमसे नहीं होंगे वो सवाल तो तुमको बहुत बुरा लगेगा, तुमको लगेगा कि यार बुक मेरे कुछ काम आई नहीं, फिर तुम उस बुक को कर दोगे बंद और नई किताब ले आओगे, तो वो फिर बहुत बड़ी गड़बड़ कर दोगे तुम। तो अभी थोड़ा थमो, एक बार तुमने इस बुक को पढ़ लिया, फिर से सेकेंड बार पढ़ना शुरू करो और तुमको समझ में आया कि ये वाला रूल मेरा इंपॉर्टेंट है। अब तुम पेंसिल लेके बैठो साथ में, और तुमने जो क्वेश्चन सीखा है ना कि क्या गलतियाँ हो रही हैं, वो तुम साथ के साथ नोट्स बनाओ। इंग्लिश की मैं तो रिकमेंड करता हूँ कोई भी अलग से कॉपी मत बनाया करो, इसी बुक को अपने नोट्स बनाओ, इसी बुक को अपनी बेस्ट बुक बनाओ और इसी को अपडेट करते रहो। साथ के साथ तुम अपडेट करते रहो कि यार क्या नया रूल मेरे को इसमें ऐड करना है, ठीक है, क्या मेरे को क्वेश्चन से मैंने सीखा है वो इसमें ऐड करना है, इसी में इसमें ऐड करते रहो, ठीक है। अब तुमको सेकंड ग्रो में ये पकड़ में आ जाएगा कि यार जैसे कि मान लो पहला जो चैप्टर है वो दस पेज का है, ठीक है, मान लो दस पेज का है, तो पूरा तुमको दस पेज नहीं रट लेना है। तुमको ये पता पड़ जाएगा कि यार ये दस पेज में से लगभग पाँच से छः जो पेज हैं या फिर ये जो लाइन है वो यूज़ में नहीं है। मेरे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, मेरे लिए इंपॉर्टेंट ये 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 रूल है जो मेरे लिए बहुत काम के हैं, यहाँ से सवाल हर बार बन रहा है एग्जाम में, वो तुमको समझ में आ जाएगा। और जब तुम इस दूसरी बुक, दूसरी बार इस बुक को पढ़ लोगे और तुम शुरू किया सात आठ चैप्टर पढ़ लोगे ना, अब तुम प्रीवियस ईयर लगाना स्टार्ट करो। जो प्रीवियस ईयर तुम किरण से लगा लो, पिनेकल से लगा लो, राकेश यादव सर की बुक है, कहीं से भी लगाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। और वहाँ पे जो एरर वाले सवाल है वो लगाना स्टार्ट करो, वहाँ तुमको समझ में आएगा कि कोई एरर फंसा, कुछ तुम एरर कर लोगे, कुछ तुम नहीं करोगे, ठीक है। अब जो तुम नहीं कर पा रहे हो ना एरर, तब तुमको समझ में आया कि यार ये वाला एरर मेरे से सोल्यूशन तो होता ही है उसमें, तुमको पता पड़ेगा कि भाई कौन से वाले चैप्टर का ये एरर है, तब तुम उस चैप्टर को खोलोगे इसमें और फिर से उस जो रूल है उसको टिक करोगे। अब तुम्हारी जो है ना इंग्लिश, वो तुम बिल्ड बिल्ड तुम्हारी इंग्लिश बिल्ड होना स्टार्ट होगी कि यार मतलब मेरे को समझ में आ गया कि कौन सा रूल इंपॉर्टेंट है, कौन से क्वेश्चन एग्जाम में आ रहे हैं और उस क्वेश्चन को मैं इस रूल से कैसे टैकल करूँ। अब दो बार तुम इस बुक को पढ़ लोगे, अब तुमको तीसरी बार प्रॉपर थोरो पढ़ना है, ठीक है। तुमने सवाल भी लगा लिए, क्वेश्चन भी कर लिए, दो बार तुमको लगभग कुछ कुछ रूल याद हो गए। अब तुमको तीसरी बार में ये पता पड़ना है कि मैं जब रिवीजन करूंगा, ठीक है, मतलब जब मेरा एग्जाम पास में आएगा या तीसरी बार, जब चौथी बार, पांचवी बार, जितनी बार इस बुक को पढ़ूंगा तो मेरे को सिर्फ बहुत लिमिटेड चीज़ें पढ़नी है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मुझे बहुत कुछ पढ़ना है। जैसे कि मान लो ये है, इसमें दे रखा है, ठीक है, अभी फॉर्म्स ऑफ वर्ब है। अब तुमको यार अराइज तो ऐसा नहीं है कि अराइज, अरोज, अराइजन, ये तीन इसके फॉर्म हो गए, ठीक है। तो तुमको हर बार ये याद करने की जरूरत नहीं है, तुम्हें पढ़ना क्या है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में बार बार आ रहा है, ठीक है। तो तुम वो वाले तुमको गलतियां मिलना तुमको याद हो जाएगी। जैसे फॉरबिड है तो फॉरबिड का हो गया फॉरबेड और फॉरबिडन, तो तुम देखोगे कि ये एग्जाम में कई बार आ जाता है, ठीक है। ऐसे ऐसे करके तुमको समझ में आएगा कि यार ये वाली चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये वाली चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है। और एक जो इसमें बहुत, जैसे ये कि, ये कि लाई, लाइड, लाइड की तीन फॉर्म होती हैं, लाई, ले, लेन और ले, लेड, लेड, ये वाला तुम बहुत बार देख लोगे एग्जाम में, तब तुमको पता पड़ेगा कि मेरे को जब ये वाला चैप्टर रिवाइज करना है तो मेरे को ऊपर का फालतू जो वेस्ट है वो नहीं पढ़ना है, लेकिन ये चीज़ मेरे को जरूर पढ़नी है। और ये चीज़ जब तुमको समझ में आने लग जाएगी ना, तुम्हारे मार्क्स अपने आप इंक्रीज होने लग जाएंगे। और ऐसे ऐसे करके इस पूरी बुक को तुमको खत्म करना है, ठीक है। सारे इसमें चैप्टर हैं, टेंस वगैरह है, एडवर्ब है, और तुम ये अगर नहीं जान पाओगे ना यार कि कितने टाइप के एडवर्ब हैं, ठीक है, एडजेक्टिव के कितने टाइप में, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, कितने टाइप के प्रोनाउन हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन तुम ये जान गए ना कि यार ये वाला जो रूल है एग्जाम में कैसे यूज़ हो रहा है, इससे सवाल कैसे बन रहा है, तो वो तुम्हारे लिए इनफ है। क्योंकि तुमको भाई इंग्लिश का टीचर तो बनना नहीं है, तुमको स्टूडेंट है, तुमको निकालना है एग्जाम, ठीक है, और कम से कम समय में तुमको निकालना है। तो मेरे लिए तो वही, मैंने तो वही पढ़ा था कि यार मेरे को उससे, मेरे को अभी भी याद नहीं है कि एडजेक्टिव कितने टाइप के होते हैं, एडवर्ब कितने टाइप के होते हैं, अभी मेरे को नहीं पता। लेकिन मेरे को इतना पता है कि भाई इस इस वाला सेंटेंस में ये वाला एरर है और ये वाला एरर एडवर्ब से आ रहा है, और इसका सॉल्यूशन क्या है कि इसका सॉल्यूशन ये है, बस ये तुमको इतना पता पड़ गया, तुम्हारे लिए इनफ है मेरे हिसाब से तो। और मान लो तुम्हारे पास कोई दूसरी किताब भी नहीं है ना कि वोकैब की, तुम अगर वोकैब में भी तुम अटक रहे हो तो इसमें वोकैब भी इनफ दे रखी है। अगर तुमको वोकैब एकदम स्टार्ट से शुरू करना है, तुम्हें कुछ नहीं पता है, तो इस बुक के पीछे की जो वोकैब है ना वो तुम पढ़ना स्टार्ट कर दो चैप्टर नंबर सोलह से, और वहाँ से तुम लेके चैप्टर नंबर चौबीस तक इसकी वोकैब पढ़ लो। और अब तुमको लग रहा है कि मेरे पास बहुत टाइम है, मेरे पास काफ़ी टाइम बच रहा है, ठीक है, इस बुक की किताब मैंने पूरी याद कर ली है, जो मेरे इसके मार्क वोकैब है जो मुझे पहली बार में याद नहीं हुई उसको मैंने रिवाइज कर लिया है, तब तुम दूसरी बुक की तरफ जा सकते हो, एस पी बख्शी की तरफ जा सकते हो, या फिर कोई और तुम वर्ड पावर मेड इजी की तरफ जा सकते हो, तब तुम चाहो तो वहाँ पर जा सकते हो अगर तुम्हारे पास टाइम के हिसाब से तुमको चलना है तो। तो पहला यही है कि पहले इस बुक को पढ़ना है न्यूज़पेपर की तरह, नॉर्मल जैसे अपन पढ़ते हैं कि कुछ समझ नहीं आ रहा। दूसरी बात थोड़ा रटने के हिसाब से पढ़ना है कि थोड़ा मैं चीज़ें रटूंगा, रूल्स में रटने की कोशिश करूंगा कि यार ये ये इसमें एक्सेप्शंस हैं और ये मेरे दिमाग में रहना चाहिए, ठीक है, कि मतलब ये वाला एक्सेप्शन इस वाले सेंटेंस में कैसे लग रहा है, वो तुमको क्लियर ही होगा। और तीसरी बार तुमको ये समझ में आ जाना चाहिए कि यार मतलब अगर ये वाला रूल है तो इससे एग्जाम में इस तरीके से सवाल बनाया जा रहा है। ये तुमको अगर क्लियर हो गया तो तुम चौथी बार जब उसको रिवाइज करोगे तो तुमको बहुत लिमिटेड चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, तुम्हारा बहुत ज़्यादा टाइम बचेगा और तुम्हारे मार्क्स बहुत जल्दी से इंप्रूव होना स्टार्ट करेंगे। तो इतना मेरे हिसाब से इस बुक को पढ़ना काफ़ी है। ऐसा तुमने पढ़ लिया ना तीन टाइप में जो मैंने बताया तीन बारी में, कि पहला नॉर्मल, दूसरा थोड़ा रटना और तीसरा ये पकड़ना ये सवाल बन कैसे रहा है, तुम्हारा काम हो जाएगा। तुमको किसी भी दूसरी इंग्लिश की किताब की तरफ जाने की जरूरत नहीं है। ये करके देख लो, एक से डेढ़ महीने में तुम्हारा क्लियर हो जाएंगी चीज़ें आराम से, ठीक है। पंद्रह दिन तुमको लगेंगे पहले गो थ्रू में। अगली बार तुम क्या कर सकते हो, एक दिन में दो चैप्टर पढ़ सकते हो इजी से, तुमको अगर आ गई ये चीज़ें तो। और तीसरी बार में तुम एक दिन में तीन तीन चैप्टर भी इजीली क्लियर कर सकते हो। तो डेढ़ महीने में तुम आराम से अच्छे से अच्छे से अच्छे तरीके से इस बुक को रिवाइज कर लोगे, साथ में पी वाई क्यू भी तुम कर लोगे। तो बहुत ईजी तरीका है ये, आजमा के देखो। मैं तो ऐसे ही करता था और मेरी मानो तो तुम अगर तुमको लग रहा है कि काम का है तो तुम भी ये चीज़ करके देखो, बहुत काम आएंगी। इंक्रीज इंग्लिश में अपने आप तुम्हारे मार्क्स इंक्रीज होंगे, ठीक है। तो इसी वीडियो में इतना ही है और आगे भी अपन लेके आएंगे चीज़ों को। जो तुम्हारे डाउट है वो कमेंट में डाल दो। मैं अगला सोच रहा हूँ कि लूसेंट और जीके को थोड़ा टैकल करना बताऊँ मैं, तो वो अपन नेक्स्ट लेके आएंगे, ठीक है। कुछ और तुम्हारा एक्स्ट्रा डाउट है तो तुम डाल दो डिस्क्रिप्शन में, अपन उस पर डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो इतना ही है इस वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।